Hello friends, welcome to study news. आज हम बात करेंगे International Labour Organization के बारे में, मतलब अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के बारे में बात करेंगे। इस संगठन के कार्य क्या हैं, क्या उद्देश्य है और ये दुनिया भर में सर्विसेज से जुड़े लोगों की मदद कैसे करता है। So let's start. International Labour Organization United Nations की एक एजेंसी है जिसका मैंडेट International Labour standards को स्थापित करने के माध्यम से सामाजिक और आर्थिक न्याय को आगे बढ़ाने के लिए है। United Nations के तहत International Labour Organization को 1919 में स्थापित किया गया। यह United Nations की पहली और सबसे पुरानी स्पेशलाइज्ड एजेंसी है। International Labour Organization में एक सौ सत्तासी सदस्य राष्ट्र हैं, जिसमें United Nations और Cook Islands के एक सौ तिरानवे राष्ट्रों में से एक सौ छियासी राष्ट्र सम्मिलित हैं। International Labour Organization का मुख्यालय Geneva, Switzerland में स्थित है। इसके दुनिया भर में लगभग 40 फील्ड ऑफिसेज स्थित हैं। डेढ़ सौ देशों में इसके 2700 कर्मचारी कार्यरत हैं, जिनमें से 900 तकनीकी सहयोग कार्यक्रमों और परियोजनाओं में काम करते हैं। International Labour Organization के अंतर्राष्ट्रीय श्रम मानक व्यापक रूप से स्वतंत्रता, equity, सुरक्षा और गरिमा की स्थितियों में दुनिया भर में सुलभ, उत्पादक और टिकाऊ काम सुनिश्चित करने के उद्देश्य से किया गया है। ILO सम्मेलनों और संधियों में स्थापित है, जिनमें से आठ को मौलिक सिद्धांतों और कार्यों पर अधिकारों की उन्नीस की घोषणाओं के अनुसार मौलिक रूप से वर्गीकृत किया गया है। साथ में वे संघ की स्वतंत्रता और सामूहिक सौदेबाजी का अधिकार दिया गया है। जबरन या अनिवार्य श्रम के उन्मूलन की बात की गई है। बाल श्रम के उन्मूलन की बात की गई है। रोजगार और व्यवसाय के संबंध में भेदभाव को समाप्त करने की प्रभावी मान्यता की रक्षा करते हैं। International Labour Organization अंतर्राष्ट्रीय श्रम कानून में एक प्रमुख योगदान करता है। यह संगठन अपने त्रिपक्षीय ढांचे के लिए संयुक्त राष्ट्र में अद्वितीय है। सभी मानकों, नीतियों और कार्यक्रमों के लिए सरकारों, नियोक्ताओं और श्रमिकों से बहस और और श्रमिकों से बहस और इनपुट की आवश्यकता होती है। यह रूपरेखा ILO के तीन मुख्य निकायों में बनी हुई है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम सम्मेलन, जो अंतर्राष्ट्रीय श्रम मानकों को बनाने के लिए सालाना मिलता है। दूसरी है गवर्निंग बॉडी, जो कार्यकारी परिषद के रूप में कार्य करती है और एजेंसी की नीति और बजट तय करती है। और तीसरा है अंतर्राष्ट्रीय श्रम कार्यालय, जो एजेंसी की गतिविधियों को संचालित और कार्यान्वित करने में मदद करता है। सचिवालय का नेतृत्व महानिदेशक वर्तमान में यूनाइटेड किंगडम के गाय राइडर द्वारा किया जाता है, जिसे 2012 में गवर्निंग बॉडी द्वारा चुना गया था। उन्नीस सौ उनहत्तर में International Labour Organization को राष्ट्रों के बीच भाईचारे और शांति में सुधार के लिए शांति का नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अन्य United Nations के विशेष एजेंसियों के विपरीत अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन में एक त्रिपक्षीय शासन संरचना है, जो एक सौ सत्तासी सदस्य राज्यों की सरकारों, नियोक्ताओं और श्रमिकों को एक साथ लाती है, जो श्रम मानकों को निर्धारित करती है, नीतियों को विकसित करती है और सभी महिलाओं और पुरुषों के लिए सभ्य काम को बढ़ावा देने वाले कार्यक्रमों का विकास करती है। कुछ देश जो ILO के सदस्य नहीं हैं उनमें Andorra, Bhutan, Liechtenstein, Micronesia, Monaco, Nauru और नॉर्थ कोरिया हैं। इस समय International Labour Organization के हेड डायरेक्टर जनरल हैं Guy Ryder. International Labour Organization की पेरेंट ऑर्गेनाइजेशंस में United Nations जनरल असेंबली और United Nations Economic and Social Council है। गाय राइडर एक ब्रिटिश राजनीतिक वैज्ञानिक और संघ के आयोजक हैं, जो अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के दसवें और वर्तमान महानिदेशक हैं। भारत ILO का संस्थापक सदस्य है। 1922 से ILO शासी निकाय का एक स्थायी सदस्य भारत रहा है। भारत में पहला ILO कार्यालय 1928 में बना। ILO और इसके घटकों के बीच उत्पादक साझेदारी का दशकों का आपसी विश्वास और सम्मान अंतर्निहित है। द्वितीय विश्व युद्ध के कारण हुए व्यवधान को छोड़ दिया जाए तो अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन हर वर्ष 1919 से होता आया है। इस सम्मेलन में अब तक चार भारतीय राष्ट्रपतियों का आगमन हुआ है, जिसमें अतुल चटर्जी 1927 में, श्री जगजीवन राम जो श्रम मंत्री थे 1950 में, डॉक्टर नागेंद्र सिंह जो अध्यक्ष भी रह चुके थे अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के सन 1970 में, और श्री रविंद्र वर्मा श्रम और संसदीय मामलों में मंत्री थे उन्नीस सौ उनासी में। ILO ने 2019 में अपनी सौवीं वर्षगांठ मनाई है। ILO सबसे पुरानी संस्थाओं में से एक है। तो ये थी पूरी जानकारी International Labour Organization के बारे में। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and share.